गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स तो हमने लास्ट एपिसोड में देखा था कि लुओ बेंचुआन जैंग पर बहुत सारे स्वॉर्ड से अटैक कर देता है, जिससे बचते हुए जैंग वहां से भाग रहा होता है। अब आगे, जहां हम देखते हैं कि लुओ बेंचुआन अपने एक खास टेक्निक का यूज करते हुए रेड इवल हैंड से जैंग को पकड़ लेता है, पर तभी वहां पर जिलैंग आ जाता है, जिसे देखकर लुओ बेंचुआन घबरा जाता है, जिसके बाद जिलैंग लुओ बेंचुआन से कहता है, तुमने मुझे बहुत कमजोर गुलाम दिया था, लेकिन आज मुझे एक स्ट्रॉन्ग स्पिरिट वाला पर्सन मिल ही गया। तभी Luo बेंचुआन उससे कहता है कि Luo Zhang पर बस मेरा हक है, पर तभी वहाँ पर जिलैंग अपने स्मॉल बॉल से अटैक कर देता है, जिस कारण वहाँ धुआं धुआं हो जाता है। जिसके बाद लुओ बेंचुआन देखता है कि Luo Zhang यहाँ से गायब हो चुका है। यह देखकर उसे बहुत गुस्सा आता है, क्योंकि जिलैंग जैंग को लेकर यहाँ से चला गया था। जहाँ अब हम जैंग को देखते हैं जो जिलैंग के कैद में था, जहां उसे ऊपर जंजीर से बांध के रखा गया था। तभी जिलैंग एक स्वॉर्ड को देखते हुए कहता है, आज मैं तुम्हें एक स्पिरिचुअल वेपन बना दूंगा। जिसके बाद वो जोरों से हंसने लगता है। तभी जैंग उसको चिल्लाते हुए कहता है कि तुमने मेरे फादर को मारने में मदद क्यों की थी? जिस पर जिलैंग बोलता है कि लुओ बेंचुआन ने मुझे अपना गुलाम देने के बदले मुझसे वो जहर लिया था और तुम्हारे फादर को मारकर खुद इस सेक्ट का लीडर बनना चाहता था। जिसके बाद वो बताता है कि लुओ बेंचुआन ने जितने भी गुलाम मुझे दिए थे वो सभी बहुत कमजोर थे, लेकिन तुम मेरे रिफाइनमेंट के सबसे अच्छी चीज हो। जिसके बाद जैंग कहता है कि तुम इंसानों की स्पीड से रिफाइनमेंट कैसे कर सकते हो? जिस पर जिलैंग उस पर हंसने लगता है और कहता है कि तुम ये सब बेकार बातों पर ध्यान मत दो, अब तुम्हारी जान मेरे हाथों में है। जिसके बाद जिलैंग अपने स्टिक को जोर से जमीन पर मारता है, जिसके बाद रिफाइनमेंट की प्रोसेस शुरू हो जाती है, जिस कारण जैंग को काफी तकलीफ हो रही थी क्योंकि वो स्वॉर्ड उसकी सारी एनर्जी को खींच रही थी। पर तभी वहाँ पर हर तरफ उसकी ब्लड ऑरा फैलने लगती है, जिसकी वजह से जिलैंग पर थंडर अटैक होने लगती है, जिसमें से एक अटैक जिलैंग को लग जाता है और उस कारण वो वीक होके नीचे गिर जाता है। लेकिन तभी जिलैंग एक मेडिसिन को खा लेता है और फिर से अपनी एनर्जी को रिस्टोर करके जैंग की स्पिरिट को स्वॉर्ड में डालने लगता है, जिसके कारण जैंग पत्थर में बदलने लगता है। अब हम कुछ देर बाद उस स्वॉर्ड को देखते हैं जो कि एक स्पिरिचुअल वेपन बन चुका था। तभी उस स्वॉर्ड को जिलैंग देखते हुए उसे पुरानी बातें याद आने लगती है, जहां वो अपनी वाइफ और अपने बच्चे को देखता है जब वो यंग था।
तब वो एक वेपन रिफाइनर था, जहां वो वेपन को रिफाइन करके अमीर लोगों को बेच देता था और अपनी फैमिली का पेट पालता था। तभी एक दिन उसने एक स्वॉर्ड बनाई और फिर अपने मास्टर को देने के लिए जाने लगा, पर मौसम बहुत खराब होने के कारण उसकी वाइफ उसे ना जाने को बोलती है, लेकिन वो जल्दी से आने का बोलकर वहां से चला जाता है। जिसके बाद वो मास्टर उसके स्वॉर्ड को बेकार समझकर नहीं लेते हैं और जिलैंग को वहां से बाहर निकाल देते हैं, जिस पर वो सैड होकर घर वापस आता है, जहां उसे वहां हर तरफ खून ही खून नजर आ रहा होता है। तो यह देखकर जिलैंग हैरान हो जाता है, पर वो जब अपने घर के और करीब जाता है तो उसे वहाँ एक डीमन दिखाई देता है जो उसके बच्चे और उसकी वाइफ को खा चुका था। फिर वो डीमन उस पर भी अटैक कर देता है, पर तभी वो भी अपनी स्वॉर्ड से उस डीमन पर अटैक कर देता है, पर वह डीमन बहुत पावरफुल था, इस, इसलिए वो जिलैंग को अपने एक ही पंच में दूर कर देता है। जिसके बाद वो डीमन उस पर फिर से अटैक कर देता है, पर जिलैंग अपनी जान बचाने के लिए उस डीमन को काट लेता है, जिसकी वजह से वो डीमन मर जाता है। लेकिन उसकी डीमन को काटने की वजह से जिलैंग अब हाफ डीमन बन चुका था, तो इसी स्वॉर्ड की वजह से वो अपनी वाइफ और अपने बच्चे को खो चुका था, इसलिए वो उस स्वॉर्ड को बहुत पावरफुल वेपन बनाना चाहता था, इसलिए वो बहुत सारे इंसानों की स्पिरिट को उस स्वॉर्ड में ले रहा था। अब हम अभी का सीन देखते हैं जहां उसी स्वॉर्ड को जिलैंग देख रहा होता है। तभी दूसरी तरफ हम जैंग को उसकी अनकॉन्शियस माइंड में देखते हैं, जहां उसे वो ड्रैगन भी देख रहा होता है। जिसके बाद वो ड्रैगन जैंग की बॉडी को अपने मुंह में डाल लेता है। तभी दूसरी तरफ जिलैंग अपने स्वॉर्ड को देख ही रहा होता है, पर तभी जैंग की बॉडी में क्रैक पड़ने लगते हैं। तभी जिलैंग घबराते हुए कहता है कि मुझे यकीन नहीं हो रहा है कि तुम अभी भी जिंदा हो। जिसके बाद वहाँ वो ड्रैगन आ जाता है जो जिलैंग की बॉडी को अपने मुंह से बाहर निकाल देता है। जिसके बाद उसकी बॉडी जिलैंग से कहती है, तुम्हें जैंग को मारने से पहले मुझसे परमिशन लेना होगा। जिस पर जिलैंग हंसते हुए कहता है कि लगता है कि तुमको मजा चखाना पड़ेगा। तभी वो अपनी बहुत सारी स्वॉर्ड से जैंग पर अटैक कर देता है, पर इस अटैक को जैंग बड़े ही आसानी से डिस्ट्रॉय कर लेता है। जिसके बाद उन दोनों में कम बैक फाइट होने लगती है, जहां वो दोनों एक दूसरे को लगातार पीट रहे होते हैं। दरअसल ये बॉडी जैंग की ही थी, पर इसके अंदर उस ड्रैगन की स्पिरिट थी, जिसके कारण जैंग अभी बहुत पावरफुल बन गया था। और इस फाइट के दौरान जैंग की बॉडी उस स्वॉर्ड को लेकर उसकी सारी स्पिरिचुअल पावर को जैंग के अंदर वापस कर देती है, जिसकी वजह से जैंग अब फिर से वापस आ चुका था। जिसके बाद जैंग जिलैंग को एक जोरदार पंच मारकर उसे दूर गिरा देता है। तभी जिलैंग की वो स्वॉर्ड भी टूट जाती है, जिसके बाद जिलैंग उस टूटी हुई स्वॉर्ड को देखते हुए और अपनी वाइफ को याद करते हुए वहीं मर जाता है। अब जैंग वहाँ से उठकर बाहर आता है और जिलैंग को देखता है कि ये तो मर चुका है। तभी उसके पास से एक रिंग और एक स्वॉर्ड को उठाकर देख रहा होता है, जिसके बाद जैंग उस रिंग को पहन लेता है और तभी उसकी ड्रेस चेंज हो जाती है। अब जैंग यहाँ से बाहर आ जाता है और सोच रहा होता है कि मुझे जल्दी से क्लियर स्काई सेक्ट जाकर अपनी बहन यान को बचाना होगा, जिसके बाद मैं अपने फादर की मौत का बदला लूंगा। और अब हमें पास्ट का सीन दिखाया जाता है, जहां हेवनली सेक्ट के लीडर क्यूसी ने अपने कल्टीवेशन में ब्रेक थ्रू करके, जिसके बाद उसे ह्यूमन फॉर्म मिली, इसलिए उसने इंसानों पर राज करने के लिए अपनी एक आर्मी खड़ी की और ईस्ट में अपनी पहली लड़ाई करने के लिए चला गया। और ईस्ट में कल्टीवेटर सेक्ट और क्लियर स्काई सेक्ट को क्लाउड हॉल से ऑर्डर मिला था कि उन्हें डीमन आर्मी से फाइट करके उन्हें पीछे हटाना है। फिर हमें क्लियर स्काई सेक्ट के लीडर फ्यूरी को दिखाया जाता है, जो कि उन डीमन से लड़ने के लिए तैयार थे। फिर हम डीमन किंग क्यूसी को देखते हैं, जो कि अपने डीमन आर्मी के साथ वॉर करने के लिए पूरी तरह से रेडी था। और फिर वो अपने खतरनाक ड्रैगन को ऑर्डर देता है कि जाओ और उस सिटी को तबाह कर दो। फिर वो ड्रैगन डीमन के साथ उस सिटी के तरफ जाने लग और डीमन उस सिटी के ऊपर फायर बॉल फेंकने लगते हैं और सिटी को डिस्ट्रॉय करने लगते हैं। तभी वहाँ डीमंस और इंसानों के बीच फाइट होने लगती है, जिसमें डीमंस इंसानों पर भारी पड़ रहे होते हैं। पर तभी वहाँ पर फ्यूरी आकर डीमंस को मारने लगते हैं। इसके बाद हम ड्रैगन को देखते हैं, जो यहाँ बहुत तबाही मचा रहा था। तभी फ्यूरी ड्रैगन के पास जाकर उससे लड़ने लगता है और अपने स्वॉर्ड से ड्रैगन की बॉडी पर लगातार अटैक करने लगता है, जिससे ड्रैगन गुस्से में चिल्ला रहा होता है। तभी ड्रैगन अपने पूंछ से फ्यूरी को मार कर दूर फेंक देता है और तभी यहाँ पर एक आइस गर्ल की एंट्री होती है, जिसका नाम निंग युदी था। इसके बाद निंग जमीन में पैर मारती है, जिसके कारण वहाँ की जमीन बर्फ में जमने लगती है। साथ ही वो ड्रैगन भी पूरी तरह से बर्फ में जमने लगता है। इसके बाद निंग उस ड्रैगन पर अटैक कर देती है। फिर वो दोनों सेक्ट के लीडर को ऑर्डर देती है, इन डीमन को मार दो। साथ ही वो अपनी आइस पावर से सभी डीमंस को जमाने लगती है। इसके बाद सभी सोल्जर्स जोश में आ जाते हैं और इंसानों और डीमंस के बीच एक खतरनाक फाइट होने लगती है। तभी बाद निंग अपनी पिकॉक स्पिरिट को बाहर निकाल लेती है। तभी दूसरी तरफ क्यूसी भी अपने ड्रैगन स्पिरिट को बाहर निकाल लेता है। फिर वो दोनों एक दूसरे पर अटैक कर देते हैं। तभी हमें बताया जाता है कि निंग उस फाइट में बुरी तरह से घायल हो गई थी, जिससे वो एक गहरी नींद में चली गई थी और उसकी सोल का एक टुकड़ा ईस्ट में गिरा था, पर उसे बहुत लोगों ने ढूंढा पर वह किसी को नहीं मिला। और यही ये एपिसोड खत्म होता है फ्रेंड्स। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।